प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के नेत्रित्ववाली कैबिनेट कमेटी ओन सिक्योरिटी, CCS, ने स्वदेशी स्टेल्थ फाइटर जेट को मंजूरी दे दी है। पांचवी पीधी का यह विमान Advanced Medium Combat Aircraft, एमका, प्रोग्राम के तहित बनेगा। इसके लिए 15,000 करोर रुपए एप्रूव किये गए है। इसके बनने से चीन और पाकिस्तान की हालत खराब हो जाएगी। आईए जानते हैं क्या है इस विमान की खासियत और ताकत। जानने से पहले चैनल पर आपने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अब जानते हैं पूरी खबर। इस फाइटर जेट का नाम है Advanced Medium Combat Aircraft, एमका। इसका पहला प्रोटोटाइप साल 2026 तक सामने आ जाएगा। इसमें जनरल इलेक्ट्रिक 414, जीई 414 के दो इंजन लगे होंगे। एमसीये आने से चीन, रूस और अमेरिका जैसे देशों की श्रेनी में भारत भी शामिल हो जाएगा। एमसीये के आने के बाद भारतिये वायुसेना की ताकत कई गुना बर जाएगी। एमका अमेरिकी F-35 और रूस के सू 57 को कड़ी टकर देगा। देश में अभ इसकी अधिक्तम गती 2633 किलोमीटर A4 होगी। F-35 की अधिक्तम गती 2000 किलोमीटर A4 ही है। एमसीये के आने के बाद पाकिस्तान तो मुन्ह खोल नहीं पाएगा। लेकिन चीन की हालत खराब ही रहेगी। अमेरिकी फाइटर जेट F-35 से एमसीये की ज्यादा रेंज। एमसी 40 किलोमीटर होगी जबकि अमेरिकी फाइटर की है 2800 किलोमीटर है। कॉमबैट रेंज 1620 किलोमीटर होगी जबकि F-35 की कॉमबैट रेंज 1249 किलोमीटर है। भारतिये लड़ाकु विमान 57.9 फीट लंबा होगा जबकि F-35 छोटा है। यह सिर्फ 51.4 फीट लंबा है। AMCA का विंग स्पैन 36.6 फीट का होगा जबकि F-35 का 35 फिट ही है AMCA की उंचाई 14.9 फीट होगी जबकि F-35 की 14.4 फीट है AMCA सिर्फ एक मामले में F-35 से पीछे दिख रहा है वो है इंधन की क्षमता भारतिय विमान में 6500 किलोग्राम फ्यूल आएगा जबकि अमेरिकी फाइटर में 8275 केजी फ्यूल आता है AMCA में आधुनिक डिस्प्ले और कमांड कंट्रोल होगा भारतिय फाइटर जेट अधिक्तम 65,000 फीट की उंचाई तक जाएगा ये फाइटर जेट भारतिय वायुसेना और भारतिय नौसेना के लिए बनाया जाएगा इंडियन एर फोर्स इस फाइटर जेट के साथ स्क्वाडरन बनाने की योजना बना रहा है पहले वर्जन के बाद AMCA मार्क 2 में और ताकतवर ज्वाइंट वेचर इंजन लगाने की प्लानिंग है इसका कॉक्पिट मैनमशीन इंटरेक्शन पर आधारित होगा पैनारोमिक टच स्क्रीन डिस्प्ले, मल्टी फंक्शन डिस्प्ले और हेड सब डिस्प्ले की विवस्था होगी AMCA में हैंस ओन थ्रोटल एंड स्टिक होतास अरेजमेंट होगा जो पाइलट के दाहिने हाथ में स्टिक और बाएं हाथ में थ्रोटल होगा ताकि पाइलट का वर्कलोड कम हो सके हथियारों का पुरा जखीरा चौकाने वाला है आपको AMCA में 14 हार्ड अप वाइंस होंगे इसमें 23 मिलीमीटर की जीश 23 कैनन लगी होगी इसके अलावा S8 रॉकेट पॉद्स, अस्त्र मारक 1, 2, 3 हवा से हवा में मार करने वाली NGCCM मिसाइल ब्रहमोस NG, संत्थ और हवा से जमीन पर मार करने वाली रुद्रम मिसाइल लगाई जाएंगी F-35 फाइटर जेट में 1, 25 मिलीमीटर का कैनन है 4 हार्ड अप वाइट्स है 6 एकस अटरनल हार्ड पॉइंट्स है यह हैम 129X, 132 और हवा से हवा में मार करने वाली MBDA मीटियोर मिसाइल से लच है इसके अलावा इस पर हवा से सत्थ पर मार करने वाली AGM-88G, AGM-158, स्पिर-3 हवा से सत्थ और हवा से ship पर मार करने वाली मिसाइले तैनात हो सकती है ये जानकारी आपको कैसी लगी, कॉमेंट में हमें जरूर बताए विडियो आपको इन्फोमेटिव लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें